आप सभी का हार्दिक स्वागत है YouTube mom चैनल में। जो भी नई माएँ होती हैं उनको बहुत कंफ्यूजन होता है, इवन जो पहली बार माँ बनी है उनको बहुत कंफ्यूजन होता है कि बच्चे को कितनी देर तक दूध पिलाऊं, पता ही नहीं चलता कि बच्चे का पेट भरा, बच्चे का पेट नहीं भरा। और बेबी जब छोटा होता है, न्यू बॉर्न है, तो उसको दिन में 24 घंटे में कितनी बार दूध पिलाना होता है। सारी जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि छोटी-छोटी गलतियां करते रहते हैं, बच्चा इरिटेट होता है, बच्चे की फीडिंग हैबिट्स बिगड़ जाती हैं, फिर आप भी आगे चल के परेशान होती हैं। तो समझ लें, बिफोर डिलीवरी आप इस चीज़ को समझ लें ताकि उस समय आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों और आपको तरीका पता हो। सबसे पहले न्यू बॉर्न बेबी की बात करते हैं। जन्म लेते ही शिशु कितना दूध पीता है। तो फ्रेंड्स, शिशु जब जन्म लेता है तो उसके पेट का साइज बहुत छोटा होता है और वो जो भी मिल्क लेता है वो बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है। तो ऐसे में दो-दो घंटे के गैप से बच्चा अगर सो भी गया है तो आप उसे उठाइए, उसको जगाइए और उसको फीड कराइए। लेकिन न्यू बॉर्न बेबी को दो-दो घंटे से पिलाना है, कितनी देर तक पिलाएं? तो एक बार में 10 से 15 मिनट का फीड आपको बच्चे को देना है और एक साइड से। जब भी आप फीड कराते हैं तो जिस साइड आपने पहले बच्चे को दूध पिलाया है पूरी तरह से उससे पिलाएं, बीच में स्विच ना करें कि थोड़ा इधर से पिला दिया थोड़ा इधर से, ऐसा स्विच आपको नहीं करना है। एक बार जब आप पिला रहे हैं तो एक तरफ से पिलाएं, जब आप इसके बाद में फीड कराएं तब आप दूसरी तरफ से फीड करा सकते हैं। ये बिल्कुल सही प्रैक्टिस होती है, बीच में स्विच करना बिल्कुल भी सही नहीं होता, क्योंकि आप मैकेनिज्म समझें, जब आप बेबी को फीड करते हैं, आप उसको फूड दे रहे हैं तो दूध उसका पूरा आहार है, उसकी भूख उसकी प्यास सबको तृप्त करता है। तो सबसे पहले बच्चे को जो दूध आता है वो काफ़ी पतला होता है, जिससे कि उसकी थर्स्ट ख़त्म होती है। इसके बाद मिल्क थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है, जो फिलिंग होता है और उसको पूरी तरह से तृप्त करता है। तो बच्चे को एक बार में एक तरफ से अच्छे से फीड करवाएं। न्यूबॉर्न बेबी का आप समझ गए होंगे, लेकिन जैसे ही अब बच्चा बड़ा हो रहा है धीरे धीरे कुछ महीने बाद में, तो आपको ऑन डिमांड फीडिंग करनी है। यानी कि बच्चे को जब भूख लगती है तब उसको फीड करना है। डेफिनेटली बराबर इंटरवल्स पे भूख लगेगी उसको। भूख लगने का लक्षण है कि माँ को ढूंढेगा, वो रोएगा, वो सोता हुआ उठ जाएगा और एक माँ को पता होता है कि अब इसे भूख लग गई है, उसके हाव भाव से, एक्सप्रेशन से और तौर तरीके से माँ समझ जाती है। तो ऑन डिमांड फीड आपको तब शुरू करनी है। लेकिन तब बच्चे का स्टमक बड़ा हो चुका होता है, बच्चा डेवलप हो रहा है, ग्रो कर रहा है, तो उस समय उसको 5 मिनट से लगाकर 45 मिनट तक एक बार में फीड करा सकती हैं। इतनी अवधि तक आप फीड करा सकती हैं जितने देर बच्चा फीड करेगा। एक बहुत अमेजिंग बात, हर माँ को लगता है कि पता नहीं दूध आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ख़त्म हो गया। बच्चे को आप फीड कराएं एक तरफ से प्रॉपर, और जैसे ही दूध आना ख़त्म हो जाएगा बच्चा फीड लेना छोड़ देगा, खुद ब खुद छोड़ देगा। लेकिन जब तक मिल्क आएगा बच्चा दूध लेगा। लेकिन एक छोटी सी बात, बच्चे को फीड कराने समय पूरी तरह से लैच आपको कराना आना चाहिए। किस तरीके से बच्चे के मुंह में लैच देना है वो आपको समझ लेना चाहिए। इसके लिए हमारे प्रीवियस वीडियोस भी आप ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आप सही से बच्चे के मुंह में निपल नहीं पकड़ा पा रहे हैं तो बच्चे को बहुत कम मिल्क मिलेगा और इस तरीके से बच्चा इरिटेट हो जाएगा। छोटे बच्चे न्यूबॉर्न होते हैं, थक जाते हैं, उनको इतनी ज़्यादा हैबिट नहीं होती सक करने की, तो थक जाएंगे, फिर वो भूखे रह जाएंगे। इसीलिए breastfeeding में इस टेक्निक का बहुत ध्यान रखें कि आपने बच्चे को ठीक से ब्रेस्ट पकड़ाया है ताकि वो सही तरीके से मिल्क ले सके, क्योंकि खाली निपल पकड़ाने से बच्चे को मिल्क सही से नहीं आता, सक वो अच्छे से नहीं कर पाता। तो ध्यान रखें जब भी ब्रेस्ट फीड कराएं तो प्रॉपर तरीके से लैच दें, टाइमिंग का ध्यान रखें, हड़बड़ी ना मचाएं, बीच में स्विच ना करें। छः हफ्ते के बाद ऑन डिमांड फीड चालू करें। और breastfeeding एक वरदान है। Breast feed new born baby की माँ को काफ़ी काम, काफ़ी हील करता है, क्योंकि ब्रेस्ट फीड जब आप कराती हैं तो prolactin and oxytocin hormone release होते हैं जो आपके मन को शांत करते हैं, आपके अंदर स्थिरता और बहुत शांत, काम और कूल बना देते हैं। सो breastfeeding अवॉइड ना करें, breastfeeding की टेक्निक को समझें और सही से ब्रेस्ट फीड कराएं। Stay tuned with us, bye bye.